हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट इंग्लिश की वीक नंबर फाइव की वर्कशीट नंबर ट्वेंटी फाइव को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी ये वर्कशीट सिक्सटीन फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए है, जिसकी थीम है clean our river share our story. यहाँ पर सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे। Hello dear children, I hope you are healthy and fine. आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। In our previous worksheets, previous यानी कि पिछली, वर्कशीट्स पिछली वर्कशीट्स में we read about Kittu's dream. Kittu's dream it means Kittu के स्वप्न के, रेड पढ़ा अबाउट बारे में। हमने पिछली वर्कशीट्स में किट्टू के स्वप्न के बारे में पढ़ा। Let us read what happened next. Let us read, आओ पढ़ें, what happened क्या घटित हुआ, नेक्स्ट आगे, it means आगे क्या हुआ। आओ अब हम पढ़ते हैं। Kittu called all his friends. Kittu called, Kittu ने बुलाया, ऑल his friends, all यानी कि सारे, his friends अपने मित्र। किट्टू ने अपने सारे मित्रों को कॉल्ड बुलाया। And they decided to meet, और दे यानी कि उन सभी ने डिसाइडेड निर्णय लिया, टू मीट मिलने का, किससे, हॉपी द हिप्पोपोटेमस. हॉपी कौन था? हिप्पोपोटेमस यानी कि दरियाई घोड़ा कहते हैं जिसे हम। मोन्टू द मंकी, मोन्टू था मंकी का नाम, बंदर का नाम। टिक टिक द चमेलियन, टिक टिक थी गिरगिट। Jumbo the baby elephant, Jumbo कौन था? जम्बो नाम था हाथी के छोटे बच्चे का। एंड मिट्ठू, और मिट्ठू था द पैरट तोता। Came to meet Kittu, came आए, इट मीन्स ये सभी मित्र जो है केम यानी कि आए, टू मीट मिलने के लिए किससे? किट्टू से। ये सभी किट्टू से मिलने के लिए आए। Let us read about their meetings today. Let us read, आओ अब हम पढ़ते हैं, अबाउट के बारे में, देयर उनकी मीटिंग, आज, टुडे यानी कि आज की, आज हम उनकी मीटिंग के बारे में पढ़ते हैं। Kittu went to the jungle to meet all his friends. Kittu went, Kittu गया, टू द जंगल, जंगल को, टू मीट मिलने के लिए, ऑल हिज फ्रेंड्स अपने सारे दोस्तों से। किट्टू अपने सारे दोस्तों से मिलने के लिए जंगल गया। He was very happy to see all his friends together. He was वह था, वेरी हैप्पी बहुत खुश, टू सी देखकर, all his friends together, together यानी कि एक साथ, ऑल हिज फ्रेंड्स अपने सारे दोस्तों को। वह अपने सारे दोस्तों को एक साथ देखकर बहुत खुश था। They went to an apple tree to eat apples. They वे सभी, वेंट टू गए कहाँ पर, एन एप्पल ट्री एक एप्पल यानी कि सेब के पेड़ के पास, टू ईट एप्पल सेब खाने के लिए। वे सेब खाने के लिए एक सेब के पेड़ के पास गए। Apples were red and sweet. Apple सेब कैसे थे? रेड एंड स्वीट, लाल थे और स्वीट मीठे थे। They all enjoyed eating the apples together. उन सभी ने एक साथ, टुगेदर यानी कि एक साथ, एप्पल्स को खाया और इंजॉय किया। Kittu told them the story of his kite. Kittu told them, Kittu ने टोल्ड बताई या सुनाई, स्टोरी कहानी ऑफ his kite अपनी पतंग की। किट्टू ने उन्हें अपनी पतंग की कहानी बताई। हाउ की कैसे, he had untangled the kite with the help of his father. How he had untangled यानी कि निकाली, उसकी पतंग जो थी वो पेड़ में फंस गई थी तो उसे अनटेंगल्ड निकाला, बाहर निकाला पतंग को अपने पिताजी की मदद से, कि कैसे उसने अपने पिता की मदद के साथ में अपनी पतंग को निकाला। Kittu has planned a surprise for all his friends. Kittu has planned, Kittu ने प्लान किया है, एक योजना बनाई है एक सरप्राइज की, फॉर ऑल हिज फ्रेंड्स अपने सभी दोस्तों के लिए। किट्टू ने एक प्लान अपने सभी दोस्तों के लिए एज ए सरप्राइज प्लान किया है। He has requested them, he has उसने की, रिक्वेस्ट प्रार्थना, देम उनसे, to meet him near the river, to meet मिलने की उन सभी से, नियर पास में, द रिवर नदी के। उसने उन सभी से नदी के पास में मिलने के लिए प्रार्थना की। द नेक्स्ट डे, कब? अगले दिन। Now can you guess what surprise Kittu has planned for his friends. आप क्या अनुमान लगा सकते हैं कि किट्टू ने अपने दोस्तों के लिए क्या प्लान किया है? यूज योर इमेजिनेशन, अब अपनी कल्पना का प्रयोग करें, एंड टेल योर पेरेंट्स, और अपने माता पिता या फिर टीचर्स को बताइए, what Kittu has plan for his friends, की किट्टू ने अपने दोस्तों के लिए क्या प्लान किया। तो बच्चे यहाँ पर आपको इमेजिनेशन करनी है कि उसने क्या प्लान किया होगा। तो बच्चों आंसर है आई गेस, मेरा अनुमान है कि Kittu has planned to introduce his kite to his friends, कि किट्टू ने अपने दोस्तों से अपनी पतंग को इंट्रोड्यूस परिचय करवाने के लिए प्लान किया होगा। It will be a surprise for his friends, ये उसके दोस्तों के लिए एक सरप्राइज होगा। तो आप भी बच्चों इसे इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। अब है बच्चे talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. यहाँ पर राइट हैंड साइड पर एक पिक्चर दी गई है, इसे ध्यान से देखिए। What do you think the girl in the picture is thinking about. ये जो लड़की है इस पिक्चर में किसके बारे में सोच रही है? इमेजिन, कल्पना करो, एंड क्रिएट देयर डायलॉग्स, और उनके संवाद बनाइए। Say them out loud and write them in your notebook. उन्हें जोर से कहिए और अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too. Elders too अपने बड़ों की भी, इट मीन्स आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं। तो बच्चे यहाँ पर जो है कैमल है, डेजर्ट दिखाया गया है, यहाँ पर घर, खाना दिखाया गया है और यहाँ पर क्या है, फुटवेयर है। अब ये लड़की सोच रही होगी कि what type of food is available in Rajasthan, की जो राजस्थान है वहाँ के जो घर हैं उनमें किस तरीके का खाना मिलता है। इट मीन्स राजस्थान में किस तरीके का खाना होता है। नेक्स्ट इस पिक्चर को देखकर वो सोच रही होगी कि how do camels walk in the desert, कि डेजर्ट में, रेगिस्तान में ऊँट कैसे चलते हैं। अब ये देखकर वो सोच रही होगी कि what kind of footwear would be found in the market there, कि वहाँ के जो बाजार हैं उनमें किस तरीके के फुटवेयर मिलते होंगे। फुटवेयर you know कि जो चप्पल, जूते, ये सभी चीज़ें किस तरीके की मिलती होंगी। तो बच्चों आप इस तरीके से यहाँ पर डायलॉग्स क्रिएट करेंगे और उन्हें लिखेंगे।
Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.